हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माय यूटूब चैनल स्काइल आर्ग इंस्टिटुट फॉर इंग्लिश और मैंने आपको पहले जो मैंने वीडियो डाले ते उसमें मैंने प्रोनाउन एक ही टॉपिक लिया था तो उसी टॉपिक को अभी आगे अपने को कंटिन्यू करना है तो आज प्रोनाउन में इंट्रागेटिव प्रोनाउन लेना है क्यूंकि मुझे आपको how to frame question आपको मालूम है अगर आपको English में बात करनी है English में बोलना है English में लिखना है English को समझना है तो आपको हर type के question आने चाहिए और questioning is a very nice skill अगर आप किसी को सही धंक से question पूचने के काबिल हो तो लोग बोलेंगे कि ये आदमी की जो पड़ाई है या जो समझ है वो अच्ची है लेकिन आपको present tense में past tense में future tense में हर एक जगह हर एक माहोल में उसी हिसाब से आपको सवाल पूचते आना चाहिए सवाल पूचना इतना आसान नहीं है और अगर आप questioning करते हो तो आप में वो भी capability चाहिए कि मुझे उसका answer भी पता होना चाहिए तो अगर आपको grammar में English grammar में perfect question पूचना है तो आपको थोड़ी practice करनी पड़ेगी अभी question formation के लिए क्या technique है और grammar में आपको क्या क्या करना है इस सब बातों को लेके ये video बनने वाला है ये थोड़ा lengthy बनेगा लेकिन it is very useful so इसको आप opening से लेके तो last तक सही डंग से अगर आप देखोगे तो आपकी questioning की skill सही डंग से develop हो जाएगी और इसलिए आपको मेरी request है कि इस channel को subscribe करो और अगर आपको ये अच्छा लगता है तो इसे like करो, share करो तो now without wasting your valuable time I am going to start how to frame question and what is intragative pronoun आपको मैंने kinds of sentence में पढ़ाया intragative sentence अभी we are going to learn intragative pronouns intragative pronoun की simple definition है the words particularly डवल्य एच उनको अपन questioning के लिए question पूछने के लिए सवाल पूछने के लिए use करते है करके उनको intragative pronoun बोला जाता है और इसमें आपको intragative pronoun में जो intragative first pronoun है first है who जिसे आप कोई भी subject या जो जिसे अपन doer बोलते हैं उसे पाने के लिए आपको who को use करना है for example अगर मैं बोलता हूँ who are you आप कोन हूँ who is singing या पर कोन का रहा है आप directly you can take who at the beginning for example अगर मैं या पर लिख रहा हूँ गीता was cheating her mom गीता उसके mom को फसा रही थी तो मुझे गीता को हटाना है और सीधा सीधा मुझे आप पर who was cheating her mom question पूछना है तो इसका answer मुझे मिल जाएगा who was cheating her mom तो answer मुझे मिल गया गीता was cheating her mom तो who is very simple interactive pronoun we can use who just to know who is doer now second if you want to know object और वो living being है तो आप whom को use कर सकते हो for example I wrote a letter to him और मैंने him को underline किया अब और आपको सवाल पूछा गया कि whom का इस्तेमाल करो कि मैंने किसे letter लिखा तो यहापर आपको क्या करना है I wrote a letter to him अब यह जो sentence है यह simple past tense में है अब यहापर यह जो object है यह living being है यहापर दो object है a letter है यह object number one है यह object number two है अब मुझे object number two के लिए मैं whom को इस्तेमाल कर सकता हूँ मेरा question बनेगा whom did I write a letter whom लिया simple past tense है मैंने इसले deed लिया बाद में मैंने subject लिया इस road को मैंने right में convert किया क्योंकि आपको मालूम है deed अगर है simple past tense है deed है तो मुझे main verb लेना पड़ेगा और whom did I write a letter इसका answer मुझे मिल गया कि मैंने उसे letter लिखा ओके तो अपना जो sentence था I wrote a letter यह जो sentence है I wrote a letter to him अब इससे थोड़ा पन बढ़ा देंगे I wrote a letter to him last year to know his condition मैंने उसे later लिखा last year उसकी जो condition है उसकी जो situation है वो situation जानने के लिए अब to know his condition यह reason है last year यह time indicating word है तो यहापर मैं time लिख रहा हूँ मैंने आपको to him के लिए whom का इस्तेमाल किया इसका question अपन ने बनाया अब मैंने आपको बोला कि यह object number one है और यह non-living है वो living object है this is the living object यह non-living है अब इसके लिए भी मैं एक question बना सकता हूँ इसके लिए यह मैंने already question बनाया है इसके लिए भी मैं question बना सकता हूँ और इसके लिए भी मैं question बना सकता हूँ स्रिप मुझे अब क्या करना है इंट्रागेटिव प्रोनौन में ही reason के लिए मुझे भाय लिना है इंट्रागेटिव प्रोनौन time के लिए I can take vain इसका मैंने आपको बना के बताया अब यह object है यह non living है तो इसके लिए मुझे ले सकता हूँ what now what whom when and why all these are इंट्रागेटिव प्रोनौन अभी मुझे अगर सवाल बनाना है इस non living what का तो मेरा question बनेगा what did I write to him last year remaining जो भी words से वो आएगे last question mark इसका answer मुझे मिलेगा a later अब मुझे अगर last year के कब लिखा गई मैंने तो मैं what के जगा स्रिप मुझे वेन लेना है when did I write a later to him last year तो answer आएगा तो नहीं आएगा to know यह सब आएगा last year question mark इसका answer मुझे मिलेगा मैंने कब लिखा answer मिलेगा मुझे last year this is grammatically correct question अब रहा reason के लिए तो मुझे स्रिफ क्या करना है when के जगा मुझे भाय लेना है why did I write पूरा sentence as it is लेकिन whenever you frame a question you cannot write that underline word जिस word को underline किया है उस word को आपको question में नहीं लेना है और in this way now see here we have used whom when what why और पहले इसमे में आपको बताया है how to use who अब रहा गया है how whose which and where these are also interagative pronoun how is used to indicate action कोई चीज कैसे हो रही है कैसी है how are you अपने पूछते हैं कि आप कैसे हो how are you working there तुम वहाँ पर कैसे काम कर रहे हो whose whose work is good किसका काम अच्चा है which house have you selected किसका घर आपने सिलेक्ट किया है where do you live आप कहा रहते हो where did you get that आपको कहां मिला तो यह where indicate place which is used to know the choice आपको दो तीन चीजों में से कुछ तो भी सिलेक्ट करना है whose यह possession indicate करता है और how कोई भी जो action है वो action की कोई ते situation में है कोई इंसान कैसे पढ़ा रहा है वो कैसे कैसा है इसके लिए अपन हाउ का इस्तेमाल करते है so these are all interactive pronouns which are used to raise question लेकिन question formation is not too much easy unless and until you know the grammar perfectly क्योंकि आपको यापर do कब लेना है does कब लेना है deed कब लेना है और question की sequence क्या है पहले आपको interactive pronoun लेना है interactive pronoun के बाद आपको to be लेना है as per the tense बाद में आपको subject लेना है बाद में verb लेना है बाद में object लेना है last में question mark देना है so if you practice well you can be very comfortable in framing question but practice makes man perfect you have to practice lot i hope that you like it thanks for watching